हेलो फ्रेंड्स राधे राधे और आज का वीडियो बहुत ही ज़धा खास होने वाला है आज हम एक ऐसे दिव्य बनस्पती के बारे में बात करेंगे जो बहुत ज़धा समतकारी है और ये जो पौधा है ना हर जगह ऐसे मिल ही जाता है गाउं में अधिकतर मिलता है बहुत तमाम तरह की चीज़े है जो तांतरिक हिसाब से भी इसका उपयोग किया जाता है मतलब अच्छे चीजों के लिए करना चाहिए बुरे चीजों के लिए हमें नहीं करना चाहिए तो इसका जो जड़ होता है उसे हमें एक दिन इसको आमंतरित करना पड़ता है और उसके बाद हमें इस जड़ को लेना होता है और इसे दूद गंगाजल में धोकर और इसे एक छोटे से कपड़े में लपेट कर आप अपने पास रख सकते हैं पहनना भी है तो पहन लीजिए या फिर अपने पास रखिए ये बहुत फायदा करता है और इसे धारण करने के बाद अगर जो आपका शत्रू है वो भी आपका मित्र हो हो ही जाएगा लास्ट में हो ही जाएगा ये एक दिव्य बनस्पती है इसका हमारे सास्त्रों में बहुत बड़ा उपियोग बताया गया है आज तो मैं नहीं बताऊंगे लेकिन अगले वीडियो में मैं आपको इसकी सारी जनकारी जरूर दूँगी तब तक इस वीडियो को पुरा देखिए और हो सकी तो वीडियो को पुरा पुरा श्रेयर कीजिए क्योंकि मैं जो है फालतू बाते नहीं बताती है मैं अच्छी चीज़ें ही बताती हूँ जो आपके कामा है इस वनस्पती के जड़ को आप धारन करते है या अपने पास रखते है जैसे कोई वाहन है बार बार एक्सिडेंट हो जाता है तो अगर आप वाहन में इस जड़ को आप पिले कपड़े में लपेट कर और उसको आप रख सकते हैं अपने कार में या कहीं भी गाड़ी में बाइक में बांद सकते हैं तो ये बहुत फायदा करता है और एक्सिडेंट को रोकता है ये बहुत ही कारगर साबित हुआ है मैंने भी बहुत सारी चीज़े की है बहुत फास फास